बदलते परिवेश के साथ देश व प्रदेश में खेती करने का स्वरूप भी बदला है और अब बैल जोड़ों की मदद से कृषि कार्य करने के बजाय इसमें मशीनरी का प्रयोग लगातार बढ़ा है। ऐसे में इन यंत्रों की खरीद के लिए प्रदेश सरकार की ओर से किसानों की हर संभव मदद करने के लिए निरंतर प्रयास किए जा रहे हैं। कृषि यंत्रीकरण उपयोजना तथा राज्य कृषि यंत्रीकरण कार्यक्रम के अंतर्गत कृषि क्षेत्र में प्रयोग में लाए जाने वाले यंत्रों की खरीद के लिए किसानों को अनुदान का प्रावधान किया गया है। हमीरपुर जिला में इन दोनों योजनाओं में लगभग साढ़े तीन करोड़ रुपए की राशि गत वित्त वर्ष में व्यय की गई है। कृषि यंत्रीकरण उपयोजना के अंतर्गत कृषि मशीनरी जैसे ट्रैक्टर पर कृषकों को 50 प्रतिशत अथवा अधिकतम तीन लाख रुपए का अनुदान प्रदान किया जा रहा है। इसी प्रकार पावर वीडर पर 50 प्रतिशत अथवा अधिकतम पच्चीस हजार रुपए के अनुदान पर प्रावधान है। हमीरपुर जिला में इस योजना का फसल क्रियान्वयन सुनिश्चित करते हुए वर्ष 2020-21 में किसानों को चौवन ट्रैक्टर एवं बासठ पावर वीडर अनुदान पर उपलब्ध करवाए गए। गत वित्त वर्ष में लगभग एक करोड़ चौहत्तर लाख रुपए जिला में इस योजना के तहत व्यय किए गए हैं। राज्य कृषि यंत्रीकरण कार्यक्रम के अंतर्गत भी किसानों को विभिन्न यंत्रों की खरीद पर अनुदान प्रदान किया जा रहा है। इस योजना के लाभार्थियों को कृषि मशीनरी जैसे पावर वीडर पर 50 प्रतिशत अथवा अधिकतम पच्चीस हजार रुपए अनुदान का प्रावधान है। इसी तरह से ब्रश कटर पर 50 प्रतिशत अथवा अधिकतम दस हजार रुपए का अनुदान, चाफ कटर एवं बैटरी कम सोलर पंप इत्यादि पर भी अनुदान का प्रावधान है। हमीरपुर जिला में वर्ष 2020-21 में इस कार्यक्रम के अंतर्गत अठासी ब्रश कटर, बासठ पावर वीडर, एक हजार एक सौ बारह स्प्रेयर, एक हजार आठ सौ छह चाफ कटर, चौदह मक्के गेहूँ थ्रेशर एवं सैंतीस रोटावेटर किसानों को अनुदान पर उपलब्ध करवाए गए हैं। इसके अतिरिक्त इस योजना के तहत जिला में 10 लाख रुपए की लागत से एक कस्टम हायरिंग सेंटर भी स्थापित किया गया है। वर्ष 2020-21 में योजना में आवंटित लगभग एक करोड़ अठहत्तर लाख रुपए की पूर्ण राशि जिला में व्यय की जा चुकी है। इन योजनाओं से कोरोना काल में हमीरपुर जिला के किसानों को खेती संबंधी कार्यों में सुगम साधन उपलब्ध हो पाए हैं। लाभान्वित किसानों ने इसके लिए प्रदेश सरकार एवं मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर का आभार जताया है।